ओके, सो पैराबोला की प्रैक्टिस चल रही है and moving towards the next question. हम क्वेश्चन ले रहे हैं, देखिए इस तरीके से करेंगे इसको, अगेन शॉर्ट ट्रिक का यूज़ करके। आपके पास कोई पैराबोला दिया है, for a given parabola and you have given the parabola y square equal to four y minus four x. ये पैराबोला आपके पास गिवन है और आपको बताना है कि इसका फोकस क्या है, आपको इसके फोकस के कोऑर्डिनेट्स बताने हैं। तो चलिए देखिए इसको कैसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लेकर के आइए कि हम अपनी शॉर्ट ट्रिक अप्लाई कर सकें। So I can write it y square minus four y minus four x equals to zero. अब ये डबल पावर वाई में है तो मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले फोर ए जो होगा वो एक्स का कोफिशिएंट होगा। तो यहाँ पे four of a is equals to minus four, और अगर लेटस रेक्टम की बात की जाए तो latus rectum is equal to होता है मॉड ऑफ फोर ए, या उसी को कह लो mod of coefficient of x. Okay, so mod of coefficient of x equals to minus four का मॉड यानी कि फोर। तो लेटस रेक्टम की लेंथ यहाँ पे फोर हो जाएगी and four equals to minus four है, so a is equal to minus four upon four, ये माइनस वन मिल गया। So a is equals to minus one. पहली चीज़ तो आ गई हमारे पास। अब बात करते हैं हम वर्टेक्स कैसे निकाले जाएँगे। तो वर्टेक्स क्योंकि y में डबल क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो इसको डिफरेंशिएट कर दीजिए y के रिस्पेक्ट में। So two y minus four equals to zero, so two y is equals to four, it means y is equal to two. ये हो गया वर्टेक्स का y कोऑर्डिनेट आ चुका है। Y की वैल्यू आप इक्वेशन में पुट कर दीजिए तो x की वैल्यू आ जाएगी। तो इक्वेशन इसी में पुट कर दीजिए, सेकंड में कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो टू का स्क्वायर हो गया four, minus four into two हो गया एट, सॉरी इक्वल में हो गया एट, फोर टू ज़ा eight minus four x. So four x इधर आ जाएगा और ये हो जाएगा eight minus four. So x equals to कितना हो गया अपने पास में four by four, x equals to one. तो जो हमारे पास वर्टेक्स आए हैं, जो हमारे पास वर्टेक्स आए हुए हैं वो कितने आ गए हैं, एक्स कॉमा वाई यानी वन कॉमा टू। हमारे पास वर्टेक्स आ चुके हैं वन कॉमा टू। अब इसका ट्रिक का लास्ट पार्ट मैंने आपको बताया था कि फोकस निकालने की ट्रिक क्या होती है। सो फोकस निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, फोकस निकालने के लिए ट्रिक ये होती है vertex minus a comma zero. तो वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट आए हैं वन कॉमा टू और ए कॉमा जीरो मीन्स कितना हो जाएगा, ए कॉमा जीरो कहाँ है अपने पास, ये ए है। So minus one comma zero, so one plus one कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, और टू प्लस जीरो भी कितना हो जाएगा, टू माइनस जीरो कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो हमारे पास जो आंसर आ रहा है, एक मिनट कुछ मिस्टेक हो रही है। वर्टेक्स जो है, हम्म, वर्टेक्स हमारे पास कितना है, वर्टेक्स हमारे पास आ रहा है one comma two and minus a कितना है हमारे पास, ए हमारे पास आया है ओ, देखिए ये मिस्टेक हो गई है, माइनस फोर इधर आएगा तो ये प्लस फोर एक्स हो जाएगा, सॉरी, तो ये प्लस वन हो जाएगा, इसीलिए गलत हो रहा था answer. So this is plus four यहाँ भी करना पड़ेगा, पूरा क्वेश्चन ही गलत कर दिया मैंने। ओके, ये प्लस वन हो जाएगा। नाउ ये क्या बन जाएगा, one minus one zero comma two, तो इसका आंसर आ जाएगा हमारे पास ज़ीरो कॉमा टू। चलिए, तो ये क्वेश्चन मिस्टेक थोड़ी सी हो गई इसमें, इसलिए इसको कॉन्फिडेंस आने के लिए मैं एक क्वेश्चन और करा देता हूँ, बस यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी। आइए अगला क्वेश्चन लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन मैं उठा रहा हूँ, यहाँ पे क्वेश्चन है फोकस ऑफ द पैराबोला। आपको आपके पास एक फोकस निकालना है पैराबोला का। ओके, फोकस है आपके पास y square minus eight x minus eight x minus four y minus four equals to zero. आपको इसका क्या निकालना है, फोकस निकालना है। तो सबसे पहले ये दिया हुआ है, तो आप देखिए x का कोएफिशिएंट कितना है, एट है, तो four a equals to minus eight, so a is equals to minus two, ये आ गया हमारे पास, ए की वैल्यू आ चुकी है। ओके, now latus rectum की बात की जाए तो latus rectum is equal to coefficient of x का मॉड, that is four ए का मॉड, और कोफिशिएंट ऑफ एक्स यहाँ पे फोर ए का जो मॉड है that is equals to mod of minus eight, answer कितना आ गया एट यूनिट। तो इसकी लेटस रेक्टम भी एट यूनिट हमारे पास आ चुकी है। अब इसके बाद इसका वर्टेक्स चाहिए है, तो वर्टेक्स निकालने के लिए सबसे पहले देखिए कि ये इक्वेशन किसमें क्वाड्रेटिक है, ये y में क्वाड्रेटिक है, तो इसको डिफरेंशिएट कर दीजिए y के रिस्पेक्ट में। So it will be two y, eight x का हो जाएगा जीरो because x को हम कांस्टेंट मानते हैं, minus four equals to zero, so two y is equals to four, so y is equal to four by two that is equals to two. तो y की वैल्यू टू आ चुकी है, y की वैल्यू टू पुट कर दीजिए तो x आ जाएगा हमारे पास। तो y की वैल्यू यदि मैं टू पुट करता हूँ तो टू का square four minus eight x minus four two ज़ा एट और माइनस का four equal to zero. So ये फोर से फोर क्या हो गया, कैंसिल हो गया है, तो minus eight x equals to plus का एट हो जाएगा, so x equal to minus one. Okay, x equal to minus one. तो हमारे पास जो वर्टेक्स आए हैं वो है minus one comma two, so vertex equal to minus one comma two, ये वर्टेक्स आ गया है माइनस वन कॉमा टू। अब आपको यहाँ पे क्या चाहिए है, वर्टेक्स आ चुका है माइनस वन कॉमा टू। अब आपको क्या करना है, इस पे बाद वर्टेक्स के बाद आपको निकालनी है इसका फोकस। तो फोकस के लिए मैंने बताया आपको trick, focus is equal to vertex minus a comma zero. तो vertex minus one comma two minus a comma zero means minus two comma zero. So minus one में माइनस टू ऐड हो जाएगा एक तरीके से। कुछ मिस्टेक हो रही है क्या? नहीं नहीं, कोई मिस्टेक नहीं हो रही है। माइनस वन और प्लस टू, तो माइनस वन और प्लस टू कितना हो जाएगा अपने पास में, प्लस का वन, और टू माइनस जीरो कितना हो गया टू, तो इसका जो फोकस होगा वो होगा one comma two. So that's it guys, आज के लिए इतना ही, अगली क्लास में मिलेंगे। Thank you.